आप तो ये सोच तो पैसे दे दी है तो मेरा तो Air Force में सेलेक्शन पक्का हो गया जबकि ऐसा बिलकुल नहीं है हलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सभी के एक वर फिट से लर्न बेश चैनल पर जिसमें आज हम लोग बात करेंगे सबसे बड़ा सबाल यानि कि Air Force के एकजाम में सबसे ज़्यादा स्टुडेंट क्यों फेल होते हैं और इसका कारण क्या है और इसको कैसे दूर कर सकते हैं इस सभी के बारे में आज हम लोग बात करेंगे और इस वीडियो को आपको सुरू से लेकर लाज तक जरूर देखना है आदी इंफोर्मिशन हमेशा कतरनाक रहती है तो इसलिए सुरू से लेकर लाज तक इसको जरूर देखिएगा और जो लोग वीडियो को बीच में ही चोड़कर जाने वाले हैं वो अभी से चले जाने तो better है क्योंकि आधी information हमेशा खतरनाक रहती है, तो जदातर students क्यों fail होते हैं? इसके तीन main reason है, सबसे पहला reason यह है कि students सोचता है कि जो action ले रहा है, बार बार वही same action ले रहा है, लेकिन result क्या आँना चाहिए? different आँना चाहिए, और सोच रहा है कि इस पर exam clear होगा, तो कभी नहीं होगा, क्योंकि जब तक आप लोग सेम action लेते रहोगे, सेम ही result आएंगे, different result नहीं आएंगे, जब तक आप लोग यह नहीं पहचान होगे कि गलती कहां पर हो रही है, तब तक कोई फायदा नहीं है, और कुछ लोग तो enroll ही नहीं कर रहे हैं, उसका कारण क्या है, वो अपने action को change ही नहीं करना चाते हैं, इसका हम एक example देते हैं, student अपने action को बदलना ही नहीं चाते हैं, कहने का मतलब, वो अभी भी books से ही study करते रहना चाते हैं, जो उनके पास notes हैं, उनी में सीमित रहना चाते हैं, वो अपनी knowledge को बढ़ाना नहीं चाते हैं, अपने mind को वहीं तक सीमित रखना चाते हैं, अपने दिमाग को हमेशा close करके रखते हैं, तो क्या different action हो सकते हैं, different action यह है कि कुछ online exam चल रहे हैं, उनमें आकर participate कीजिए, वहां से अपने preparation का पता लगाईए, किस level पर आपकी preparation चल रही है, और जो learn my online exam की test series चल रही है, उसमें सबसे बुरी बात यह है, कि students enroll ही नहीं करते हैं, और students अपने action को बदलना भी नहीं चाते हैं, कहने का मतलब, enrolling वाली videos को काफी लोगों ने देखा, लेकिन enroll कितनों ने किया, सिर्फ 800 students नहीं, और उसमें से भी exam के लिए कितने enroll करते हैं, जाते हैं, कुछ problem आती हैं, लेकिन आप में से कुछ लोगों ने resolve किये, लेकिन कुछ instruments थे, जिनको बार बार में से जाने के बाद भी resolve नहीं किये, जैसे ही exam में start हुआ, एक संग तूट पड़े के सर, exam नहीं हो पा रहा है, no record found, या previous exam में है, जबकि हमने कई बार बोला, ज जिससे की different result आ सके, आपने जो अभी तक तैयारी किये, उसको test करने का समय आ गया है, तो जादा से जादा लोग enroll कीजिए, register कीजिए, सब कुछ है, tutorial हमने आपके लिए पहले बना रखे है, registration tutorial, enrolling full process video, लेकिन ऐसा लगता है कि वीडियो तो सिर्फ हम अपने लिए बनाते हैं आप लोग देखते ही नहीं हो, वीडियो में पूरी process बताने के बाद भी same question आकर पूछते हैं, कि किस तरीके से registration करना है, problem नहीं पूछते हैं, same question को आकर पूछते हैं, जो की already वीडियो में discuss किया जा चुका है, second reason है, arrogant और ego, यानि कि वे अपनी बात पर अड़े रहना चात हो, जो आपको पढ़ा रहा है, या जो पिछले 2-3 साल से या 4 साल से Air Force की लिए तयारी करा रहा है, या कर चुका है, उसके पास कुछ तो experience होगा, उससे आपको कुछ सीखना चाहिए, उससे आपको कुछ पूछना चाहिए, लेकिन नहीं, आपको सब कुछ पता है, ठीक है, तो जब तक आप लोग वह अला attitude नहीं लेकर आओगे, कि मुझे सब कुछ जानना है, पूछिए, different different platform पर जाकर पूछिए, थोड़ा सा दिमाग चलाईए, और इस चीज को बंद कीजे कि मुझे सब कुछ पता है, आपको हमेशा doubt होना चाहिए, इस चीज के उपर कि जो तो नहीं कर रहा होगा, ठीक है ना, घूम पिर के उसी रूल पर वापस आजाते हैं, जो हम starting से करते आ रहे हैं, तो same action कभी भी different result नहीं देगा, ये बात ध्यान रख लीजे, और third reason है कि कि किसी पर भी blindly trust कर लेना, दो तीन दिन पहले आपको कोई भाई मिला, और वो आकर कह करता है कि मैं आपका Air Force में selection करा दूँगा, ठीक है, तो आप उससे जाकर पूछिए तो सही, इतना भाई पना क्यों बना रहा है, चाहते क्या है, ठीक है, आप लोग उससे कुछ question नहीं पूछते हो, उससे आपको कुछ नहीं पूछना है, उसने आकर बोल दिया कि मैं तेर पर बिल्कुल भी वरोसा नहीं है, अपने action में कभी भी परिवर्तन नहीं करना है, सिर्फ कोई आकर बोल दे कि मैं तेरा Air Force में selection करा दूँगा, उससे जाकर पूछो तो सही, कि कैसे करा देगा, क्या लगता है तेरा वाई Air Force में, at the end, क्या करते हो, आप लोग पूछ लेते हैं, और अपनी study को वहीं stop कर देते हैं, और बिल्कुल ऐसे बैठ जाते हैं, जैसे उनकी seat तो बिल्कुल भुक हो चुकी है, जबकि यह सबसे बड़ा जूट है, और अभी हम लोग पैसे की उपर भी बात करेंगे, पैसे कहां देने चाहिए, कहां नहीं देने चाहिए, किस ही आकर बोलते हो comment में, कि मेरे दोस्त नहीं सा किया, मेरे दोस्त नहीं सा किया, ठीक है, तो वो आपका exam निकलवा देगा, उसके बाद क्या, physical, दोड़ना तो आपको यह है, वो थोड़ी ना दोड़ेगा, या किसी और को दोड़ा देगा, जो आपकी performance को देख रहे हैं, व की ऐसा बिलकुल नहीं है, जीडी में तो आपको ही बोलना है, performance तो आपकी ही so होगी वहाँ पर, तो कुछ नहीं करते, वहाँ पैसे दे दिए, पैसे फसा दिए, और at the end क्या result आता है, जीरो, आपके पैसे भी डूब गए, और आपका air force में selection भी नहीं हुआ, तो इसका प्रोकर आता है, आपसे मांगता है, आट लाग, दस लाग, पांच लाग, तो आप लोग आसानी से अपने parents के पास जाते हो, और parents क्या बोलते हैं, चल ठीक है बेटा, मैं तेरे लिए अपने खेत को बेग दूँगा, गया गिर भी रग दूँगा, वह ऐसा करते हैं, और end म आपको खुद से मैनत करने पर आप बिल्कुल भी खर्च नहीं करते हो, इस चीज को ध्यान रख लीजे, lack of money is lack of result, अपने उपर अगर आप लोग पैसे खर्च नहीं कर सकते हैं, तो कभी भी result चेंज नहीं होगा, बुक वाली वीडियो बनाईती, कितने लोगों ने बुक बहुत ही कम लोगों नहीं, उसका कारण क्या है, कि आप लोगों को free PDF चाहिए, और एक सच्छा ही बता देते हैं, 99% cases में follow होती है, free PDF को कोई पढ़ता भी नहीं है, इध्यान रख लेना, free PDF से कोई पढ़ता हो नहीं है, यहने कि अगर आपको दे दी जाए ना, books की PDF, जो कि illegal तरीका है, आप लोग उनको use नहीं करोगे, इतना चट्टा आपके mobile में अभी भी लगा हुआ होगा, उन PDF का, पर आप उनने पढ़ नहीं रहे हो, क्यों, क्योंकि आपके पस इतना सारा data आगया, आप खोदी confused होगे हो, क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, अपने उपर पैसा खर्च करना बहुत जरूरी है, जब तक आप लोग उस पर पैसे नहीं दोते हो, तब तक आप लोग attention पे नहीं करते हो, जैसे कि हमारे exam में ही हो रहा है, free exam है, कोई आता है, मन में है, तो देता है, नहीं है, तो नहीं देता है, और दूसरी चीज, 25 question के 25 question attempt करते हैं, और marks कितने आते हैं, तीन साड़े तीन, उसका कारण क्या है, आए, exam में enter हुए, जल्दी से सारे question attempt किये, और चल दिये, भाई मेरी तो attendance लग गई, इससे कुछ नहीं होने वाला है, 25 से 25 question जितने लोगों भी कहते हैं, सब के number बहुत कमा है, तीन साड़े तीन, चार number, cut exam नहीं देते हैं, और कुछ ऐसे हैं, ना enroll करते हैं, ना exam के लिए पूछते हैं, तो आपको अपने actions को बदलना होगा, अगर result different चाहिए तो, जब तक आप लोग implement नहीं करोगे, result में कभी भी परवरतन नहीं आएगा, तो blindly trust करना बंद कीजिए, उससे सवाल पूछिए, अपने actions को change कीजिए, और जब तक आप लोग पैसे की कमी को सामने रखोगे अपने आगे, पैसे को ज़्यादा मेहत तो दोगे, तब तक आपके results कभी improve नहीं होने वाले हैं, यह ध्यान रख लीजिए, और अब हम लोग बात करेंगे, cut off इतनी कम क्यों होती है, क्योंकि cut off पता कितनी आती है, 180, 170, जो की कितनी है माले है, 90% के आसपास है, 200 marks का exam होता है, और उसमें से अगर 180 की general category की बात करना है, अगर यहां पर cut off जाती है, तो 90% हो गया यह, ठीक है, और आपका Air Force की cut off, X group की कितनी जाती है, 30, 32, जो की कितना है, 42 से 45% के आसपास है, तब भी आप लोग इसमें रहे जाते हो, उसका कारण ही यह, यह, कि आप लोग maturity नहीं दिखाते हो, तो mature बनिए, अपनी तरफ से मेनद कीजे, 42% कोई ज्यादा number नहीं है, 30, 32, बहुत कम number है, आपको एक अच्छे number secure करना है, और उसके लिए क्या करना होगा, अपने action को बदाना और कितना time आप लोगों को मिल चुका है, लेकिन आपके result अभी भी वही आ रहा है, कहने का मतलब आपका exam March में होना था, March से लेके June हो चली, और extend हो गया है, तब भी आप लोगों का syllabus complete नहीं हो रहा है, अब तक तो आपका syllabus complete हो जाना चाहिए, मान भी लेते हैं, अगर 10 दिन अगल दोगे, कोई पता नहीं है कि वह सही option आपने टिक किया या नहीं है, exam हमेशा धिमाग खोल कर दोगे, तभी ही सही होगा, यह नहीं है कि दिमाग में भर लिया, सब कुछ बर लिया, किसी भी exam की preparation कर रहे हो, और जो students x, y दोनों की preparation कर रहे हैं, वो आभी भी बहुत बाला है, I hope आप लोगों ने वीडियो को यहां तक देखा होगा, और जिनको लग रहा है कि हमने जो बात कही है, वो सच है, तो please comment करके ज़रूर बताइएगा, जिससे कि जो नए students हैं, उनको भी पता चले, और आपको हमेशा क्या जानना है, exam date, exam postpone हो गया, तो क्या हुआ, आपका syllabus तो अभी भी incomplete है, आपके number तो अभी भी बहुत कमा रहा है, तो इस चीज को दूर करने के लिए, आपकी consistency को बढ़ाने के लिए, बनाने के लिए, regular consistent रहने के लिए, आपको क्या करना है, आपको Air Force में क्यों जाना है, सबसे पहले तो ये कारण लिखिए, ये आपका पढ़कर आप लोग पूछिए, क्या जो मैंने इसमें लिखा है, क्या मैंने इसके लिए sufficient study आज की है, नहीं की है, तो आँखों में नीद नहीं आनी चाहिए, ठीक है, तो action को बदलिए, तब ही आपके result change होंगे, जो चीज़ें आपको बताई जारी है, उनको implement कीजिए, त होंगी, जब तक आप लोग अपने actions को नहीं बदलोगे, तब तक कुछ भी नहीं होगा, और blindly trust करना बंद कर दीजिए, I hope आप सभी को ये सारी बाते समझ में आयोंगी, क्यों ज़्यादातार students fail होते हैं, Air Force के exam में, तो next video में हम लोग बात करेंगे, Air Force Y Group के लिए, जो exam date है वो हम क्या रख रहे हैं, किस दिन आपका exam लेने वाले हैं, online exam, free में, और क्या timing रहे हैं उसके लिए, registration कैसे करना है, thank you